जय हिंद दोस्तों, आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, अब तक हमारी करंट अफेयर और staticgk की सात क्लास हो चुकी है, अभी आज आठवीं क्लास है, ठीक है। और इसमें बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपको आ, देखने को मिलेंगे, staticgk के भी और करंट अफेयर के भी, ठीक है। आ, अभी जो करंट अफेयर के जो क्वेश्चन है वो लगभग लगभग आप देखोगे कि एक साल के बीच का जो करंट अफेयर है वही सम्मिलित किया जा रहा है, ठीक है। और हाल ही में जो भी घटनाएं हो रही है उनको शामिल किया जा रहा है। तो आप लोग यहाँ पर बहुत अच्छे से इनको देखते रहे, ऑब्जेक्टिव सॉल्व करते रहे, ठीक है। आपको पीडीएफ आपके टेलीग्राम चैनल में मिल जाएगी, SR Institute के टेलीग्राम चैनल में। तो पहले हम यहाँ पर प्रश्न की बात करते हैं। देखिए पहला प्रश्न क्या है हमारे पास में कि इंटरनेशनल एमी अवार्ड, ठीक है, इंटरनेशनल एमी अवार्ड जीतने वाले भारतीय कौन है? तो पहले जो भारतीय बने हैं वो कौन बने हैं? वीर दास। कौन बना है? वीर दास। अगर हम महिला की बात करें, देखिए पुरुष की बात करें तो कौन? वीर दास, जो कॉमेडी के लिए इनको दिया गया है। किसके लिए? कॉमेडियन के लिए इनको दिया गया है, ठीक है। और महिला की बात करें तो कौन? एकता कपूर को दिया गया है। किसको दिया गया है? एकता कपूर को। महिला है, ये पहली भारतीय महिला है, ठीक है। तो दोनों याद रखें आप लोग। नेक्स्ट, वज्र प्रहार अभ्यास भारत और किस देश की बीच देखने को क्या मिलता है? ये अभ्यास देखने को मिलता है किस देश के बीच में? तो वो कहां पर मिलता है? यूएसए, ठीक है, यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका। इसके साथ में क्या हो रहा है? वज्र प्रहार अभ्यास भारत और किस देश की, किस देश की सेना के साथ में? यूएसए की सेना के साथ में यहाँ पर अभ्यास होता है। नेक्स्ट प्रश्न की बात करते हैं, question number third, ICC one day world cup 2023 में सबसे ज्यादा विकेट लेने वाले गेंदबाज कौन बने हैं? तो अब तक जो देखने को मिला है 2023 में, ठीक है, 2023 में क्या हुआ है कि जो मोहम्मद शमी है इन्होंने 45 विकेट लिए। कितने विकेट लिए टोटल? 45 विकेट लिए और ये सर्वाधिक विकेट लेने वाले खिलाड़ी बने हैं, ठीक है। और हाल ही में क्या हुआ था, जो 2023 में वर्ल्ड कप हुआ था वो भारत में हुआ था और भारत की क्या हुई? हार हुई, ठीक है। ऑस्ट्रेलिया क्या है, विश्व कप सॉरी वनडे जो वर्ल्ड कप है वो जीता है, ठीक है। देखिए क्वेश्चन नंबर क्या है, फोर की बात करते हैं, पाकिस्तान के सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार। अगर हम बात करें पाकिस्तान के सर्वोच्च नागरिक सम्मान की तो वो क्या है? वो है निशान ए पाकिस्तान। क्या है? निशान ए पाकिस्तान, ठीक है। ये पुरस्कार है कहाँ का? आ, आपके पाकिस्तान का, ठीक है। अगर हम बात करें भारत का जो सर्वोच्च पुरस्कार है वो है भारत रत्न और यहाँ का क्या है? निशान है पाकिस्तान। तो ये से सम्मानित होने वाला चौथा भारतीय कौन है? ठीक है, चौथा जो भारतीय है वो कौन है? तो वो कौन है? डॉक्टर सैयदना मुफद्दल सैफुद्दीन। इनको क्या दिया गया है? आ, ये सम्मान दिया गया है। और आप लोग और याद रखें कि हमारे पूर्व प्रधानमंत्री, पूर्व प्रधानमंत्री बोले तो क्या कौन? आ, मोरारजी देसाई जी, उनको भी क्या दिया गया था? निशान ए पाकिस्तान दिया गया था पाकिस्तान की सरकार के द्वारा। चलिए बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव की।
हाल ही में किस राज्य या यूटी, ठीक है, केंद्र शासित प्रदेश के केसर को जियोग्राफिकल इंडिकेशन का टेक दिया गया है? तो वो क्या है आपका? वो है जम्मू एंड कश्मीर। जम्मू एंड कश्मीर में कश्मीर का जो केसर है वो बहुत ज्यादा प्रसिद्ध है, ठीक है, जिसे क्या दिया गया है हाल ही में जीआई टैग दिया गया है, जियोग्राफिकल इंडिकेशन, ठीक है, भौगोलिक पहचान दी गई है। हाल ही में बहत्तरवा मिस यूनिवर्स 2023 का खिताब किसने जीता है? तो ये कौन है? सेनिस पलासियोस, ठीक है, इनको क्या दिया गया है हाल ही में बहत्तरवा मिस यूनिवर्स दिया गया है। नेक्स्ट बात करते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन की। एटीपी फाइनल्स में रिकॉर्ड सातवीं बार खिताब जीतने वाले जो व्यक्ति हैं वो कौन है? तो वो है कौन? नोवाक जोकोविच। कौन है? नोवाक जोकोविच, जो कि कहाँ के खिलाड़ी हैं? सर्बिया के खिलाड़ी है। कहाँ के? सर्बिया के खिलाड़ी हैं। हाल ही में किस राज्य या यूटी के केसर को जियोग्राफिकल इंडिकेशन का टेक दिया गया है? तो ये जम्मू एंड कश्मीर, ये डबल बार प्रश्न आ गया है, कोई नहीं। नेक्स्ट प्रश्न क्या है देखिए, हाल ही में संयुक्त सैन्य अभ्यास आस्ट्रा हिंद 2023 भारत और किस देश के बीच आयोजित किया गया, किया जा रहा है? तो आप लोग ध्यान रखिए, देखिए यहाँ पर क्या है आस्ट्रा और क्या है यहाँ पर हिंद। तो आस्ट्रा से क्या हो गया ऑस्ट्रेलिया, और हिंद से क्या हो जाएगा हिंदुस्तान, मतलब भारत। तो ये किस किस सेना, किस किस देश के साथ में हो रहा है? ऑस्ट्रेलिया और भारत के साथ में। नेक्स्ट प्रश्न देखिए जरा, भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद भारतीय संघ की आधिकारिक भाषाओं के बारे में बताता है? अब यहाँ पर ध्यान रखें, ये तो हो गया आपके currentaffairs के क्वेश्चन, अब ये है आपके staticgk क्वेश्चन। तो यहाँ पर क्या है कि जो भारत, भारतीय संविधान है हमारा के अनुच्छेद का कौन सा अनुच्छेद भारतीय संघ की आधिकारिक भाषाओं के बारे में बताता है? तो ये क्या है आपका आर्टिकल नंबर 343। 343 में क्या है, जो भी हमारी आधिकारिक भाषाएं हैं उनका वर्णन देखने को मिलता है। जो हमारी 22 भाषाएं हैं, कितनी? 22 जो भाषाएं हैं उसका वर्णन देखने को हमें मिल जाता है। नेक्स्ट प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है? अगर आपको देखना है यहाँ पर, देखिए यहाँ पर, यहाँ पर क्या दिए, शास्त्रीय नृत्य दिए हैं और उनके राज्य दिए हैं। भरतनाट्यम कहाँ का है? तमिलनाडु का, बिल्कुल सही है। उड़ीसी जो है उड़ीसा का है, बिल्कुल सही है। कुचिपुड़ी आंध्र प्रदेश का है, बिल्कुल सही है। लेकिन कथकली जो है, कथकली की अगर बात करें हम तो ये केरल का है। कहाँ का है? केरल का है। और कर्नाटक का क्या है? यक्षगान है। क्या है? यक्षगान है। इसलिए जो सुमेलित नहीं है वो क्या हो जाएगा? Kathakali Karnataka, second number. Next question, question number क्या है? बारहवां, बृहदेश्वर मंदिर निम्नलिखित में से किस राज्य में स्थित है? तो बृहदेश्वर जो मंदिर है वो तमिलनाडु राज्य में है। कहां पर है? तमिलनाडु राज्य में क्या है? बृहदेश्वर मंदिर स्थित है।
नेक्स्ट प्रश्न की बात करते हैं। देखिए यहाँ पर निम्नलिखित में से किसने बंगाल विभाजन को रद्द किया था? ठीक है, बंगाल विभाजन अंग्रेजों के समय में लागू हो गया था, लेकिन इसका क्या कर दिया गया था, इसे रद्द कर दिया गया था। तो और ये रद्द कब किया गया था? 1911 1911 में रद्द किया गया था। और ये किसने किया था? लॉर्ड हार्डिंग ने। किसने किया था? लॉर्ड हार्डिंग ने क्या किया था? बंगाल विभाजन रद्द कर दिया था। और इसी के बाद आप लोग ध्यान रखें, इसी के बाद में क्या हुआ था, इससे पहले हमारे भारत की राजधानी क्या हुआ करती थी? कोलकाता हुआ करती थी। लेकिन 1911 के बाद में राजधानी क्या कर दी गई? स्थानांतरित कर दी गई और वो क्या बना दी गई? दिल्ली बनाई गई। क्या बनाई गई? पश्चिम बंगाल से, मतलब कोलकाता से क्या बना दी गई? दिल्ली बना दी गई। तो उस समय से लेकर के अब तक भारत की राजधानी क्या है? दिल्ली है। ये आप लोग प्रश्न ध्यान रखें। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर चौदह, पिट्स इंडिया एक्ट या अधिनियम किस वर्ष पारित किया गया था? तो ये सत्रह सौ चौरासी में किया गया था। कब किया गया था? पिट्स इंडिया एक्ट जो अधिनियम पारित किया गया था सत्रह सौ चौरासी, सेवनटीन एट्टी फोर में। नेक्स्ट, सिंधु नदी घाटी, सिंधु नदी घाटी सभ्यता जो थी किस युग की सभ्यता थी? ये जो माना जाता है ये कौन सी? कांस्य युग की। किस युग की है? कांस्य युग की सभ्यता थी। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 16, निम्नलिखित में से किस स्थान पर भगवान बुद्ध ने महापरिनिर्वाण प्राप्त किया था? महापरिनिर्वाण का मतलब होता है मृत्यु के बाद, मृत्यु के बाद, ठीक है, निर्वाण करना। तो वो कब कहां पर प्राप्त किया था? वो किया था कहां पर? कुशीनगर। मतलब महापरिनिर्वाण का मतलब होता है मृत्यु के बाद, ठीक है, तो कुशीनगर यूपी में, ठीक है। और इन्हें जो ज्ञान की प्राप्ति हुई थी वो कहां हुई थी? बोध गया बिहार में। कहां पर? बोध गया बिहार में इनको ज्ञान की प्राप्ति हुई थी। नेक्स्ट, एलोरा में प्रसिद्ध शिव मंदिर को किस राजवंश के समय में बनाया गया था? ठीक है, एलोरा में प्रसिद्ध शिव मंदिर को किस राजवंश के समय में बनाया गया था? तो वो कौन सा? हाँ, राष्ट्रकूट वंश। कौन सा? राष्ट्रकूट वंश। ये बहुत ज्यादा फेमस है एलोरा का। एलोरा में क्या मंदिर जो कहां पर, किस राज्य में है? महाराष्ट्र में। चलिए ठीक है, राष्ट्रकूट वंश के समय में एलोरा का मंदिर की जो प्रसिद्ध जो शिव मंदिर है वो बनाए गए थे। बाण सागर बांध, कौन सा बांध? बाण सागर बांध किस नदी पर बनाया गया है? तो ये बनाया गया है सोन नदी पर। कहां पर? सोन नदी पर। और ये कहां पर है आपका? हाँ, ये है आपका एमपी के कहां? शहडोल में। कहां पर? शहडोल में क्या बनाया गया है? बाण सागर बांध, है ना, शहडोल के देवलोन में। चलिए नेक्स्ट देखें, सरदार सरोवर बांध कहां स्थित है? तो सरदार सरोवर बांध कहां पर है? गुजरात में स्थित है। किस नदी पर? नर्मदा नदी पर। किस नदी पर? नर्मदा नदी पर गुजरात में क्या है? सरदार सरोवर बांध स्थित। देखिए क्वेश्चन नंबर क्या है? 20, निम्नलिखित में से किस भारतीय राज्य से सीमा संबद्ध नहीं है? किस भारतीय राज्य सीमा संबद्ध नहीं है? किससे? बांग्लादेश से। देखिए अगर हम देखें कि कौन सा ऐसा राज्य है जो बांग्लादेश से सीमा संबद्ध मतलब सीमा की सीमा जुड़ी नहीं है जिसकी। तो असम की अगर हम देखें तो असम की सीमा किससे? बांग्लादेश से जुड़ी हुई है। पश्चिम बंगाल की बात करें तो पश्चिम बंगाल भी बांग्लादेश से जुड़ा हुआ है और मेघालय भी क्या है? पश्चिम बंगाल से जुड़ा हुआ है। क्या नहीं जुड़ा है? वो है नागालैंड या नागालैंड, तो ये नहीं जुड़ा है। तो ये थे हमारे आज के 20 प्रश्न, ठीक है, ऑब्जेक्टिव, ठीक है। अब नेक्स्ट वीडियो में हम मिलते हैं, ठीक है, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद आपका। जय हिंद।